दोस्तो दुनिया का एक ऐसा देश जहां इंडिया का एक रुपया 290 रुपय के बराबर होता है और दोस्तो जपान में एक होस्पिटल के पेसेंट टोइलेट का पानी क्यों पीते थे और दोस्तो क्यों एक दिन के लिए मेल दोनी को एक बहुत बड़ी कमपनी का CEO बनाया गय हैं और दोस्तो हमारी बोड़ी में कई किलो ग्राम जितना डियने मौजूद है नमर नाइन दोस्तो साल 2017 में नोर्थ कुरिया में मदरश्डे को बेन कर दिया गया था दरसल दोस्तो मदरश्डे के दिन सब अपनी मां को प्यार करते हैं और उनके लिए गिफ्ट लाते हैं कि इस दिन लोग उनको ज़्यादा प्यार नहीं करते थे और इसलिए किम ओन जून ने नोर्थ कुरिया में मदरश्डे को बेन कर दिया नमर 8 दोस्तो आपने एपल्स तो खाये ही होंगे पर दोस्तो क्या आपको इस बात का अंदाजा है कि एपल की कितनी वेराइटी होती ह दोस्तो आपको जबाब होगा नो या दस पर दोस्तो आपको जानकर हिरानी होगी कि एपल की साथ जार से ज़्यादा वेराइटी मिलती है दोस्तो एक इस्पुन सहद बनाने के लगबग 12 मदुमक्यों को अपना पूरा जीवन लगाना पड़ता है दोस्तो जपान के एक होस्पिटल में वहां के पेसेंट्स गलती से टोलेट का पानी पीते थे दोस्तो एक छोटी सी पाइप लाइन की गलती की वज़ा से उन लोगों को 30 साल तक टोलेट का पानी पीना पड़ा था दोस्तो अगर किसी नल से एक सेकेंड में एक बून पानी गिर रहा है तो दोस्तो एक साल में उस नल से करीब 11,000 लिटर पानी बरवाद हो जाएगा दोस्तो साल 2017 में एमेस दोनी को गल्फ ओफ इंडिया का CEO बनाया गया था वो भी सिर्प एक दिन के लिए दरसल एमेस दोनी ये बात जानना चाहते थे कि CEO का काम केसा होता है और दोस्तो उसे क्या काम करना पड़ता है दोस्तो अभी जो अब यहाँ तस्वीर देख रहे हैं या 12 अप्रेल 1912 में आईलेंड से जाते होई टाइटेरिंग जहाज की आखरी तस्वीर है दोस्तो इस किनस नाम का यहाँ जीब अपनी आखे बंद करके भी देख सकता है नमर वन दोस्तो वियतनाम दुनिया का केसा देख से जहां की करनसी बहुती कमजोर है दोस्तो वियतनाम में भारत का एक रुपिया करीब 290 रुपे के बराबर होता है